नमस्कार, HD News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ गौरी रानी। इन दिनों झारखंड की राजनीति में हलचलें काफ़ी तेज़ है, चाहे वह पंचायत चुनाव की हम बात कर ले या फिर केंद्रीय मंत्रियों के दौरे की बात कर ले। हम आज इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त बातचीत करने के लिए संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम हैं। सर, आपका HD News में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, झारखंड में एक तरफ त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव हो रहे हैं, दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्रियों का दौरा भी शुरू हो चुका है। क्यों लगता है गठबंधन सरकार को कि चुनाव प्रभावित करने की नीयत से केंद्रीय मंत्रियों का दौरा झारखंड में किया जा रहा है?
त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का शुरुआत हो गया है और पहला चरण का जो है आवेदन भरा जा रहा है, नॉमिनेशन फाइल किया जा रहा है और उनका जो चौकआउट देखिएगा भारतीय जनता पार्टी का मंत्रिमंडल उन्नीस मंत्री का यहाँ आने का, तो उसमें आप देखिएगा कि गर्मी का सीजन है और जब हमारा पंचायत चुनाव हो रहा है और उसी समय सारे के सारे मंत्रियों का बुलाने के काम किया या अपना समीक्षा करने के लिए बोला गया है। तो बारह महीना में ग्यारह महीना छोड़कर उसी महीना में जब लोग जो है पंचायत चुनाव में साधारण वर्कर से लेकर गांव के लोग जो, हाँ, तो सब लोग उसी में इंगेज रहेंगे, उसी समय इन्होंने आ रहे हैं योजनाओं का पूरा लेखा जोखा लेने के लिए। इसलिए हम लोग चाहते थे कि कि चुनाव त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव प्रभावित नहीं हो। और हमारे चुनाव आयोग ने भी इस बात को कहा, आना जा आ सकते हैं, जा सकते हैं, इसमें कोई नहीं है, लेकिन कोई भी आदमी, चाहे स्थानीय मंत्री हो, चाहे क्या बोलते केंद्रीय मंत्री हो, ये चुनाव को प्रभावित नहीं करे।
तो स्थानीय मंत्री की बात करें, झारखंड के ही अपने मंत्री की बात कर ले तो वो तो क्षेत्र जा रहे हैं, तो क्या नहीं लग रहा है कि आचार संहिता का उल्लंघन होगा?
नहीं नहीं, क्षेत्र जाना, क्षेत्र में क्षेत्र में अपना घर जा रहा है, वो कहीं प्रचार प्रसार नहीं कर रहा है। अब देखिए, अभी कल ही मीटिंग हुआ, कहाँ कोई मंत्री था? अठारह तारीख में जिला में, हर जिला में मीटिंग हुई है। अठारह जिला में कोई भी मंत्री का आपको देखा है, देखने को मिला? हम तो आचार संहिता नियम के अनुसार कांग्रेस पार्टी अनुशासित पार्टी है, नियम के अनुसार ही कांग्रेस पार्टी चल रही है। और आपने देखा अठारह तारीख हर एक जिला में हमारा जो है कार्यक्रम चला, लेकिन आपको देखने को मिलेगा कोई भी मंत्री उस कार्यक्रम में नहीं गया, ताकि ऐसा नहीं लगे कि हम चुनाव को प्रभावित करते हैं। तो हमारे कांग्रेस पार्टी के सोच और विचार अलग है और भारतीय जनता पार्टी जाता है जब चुनाव हो तो सारे लोग को यहाँ पर डालकर चुनाव को प्रभावित करे।
लेकिन पर,
इसीलिए इसीलिए कांग्रेस, झारखंड मुक्ति मोर्चा, आरजेडी इसका विरोध किया।
लेकिन बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष की बात कर ले दीपक प्रकाश की, तो उनका कहना है कि गठबंधन सरकार जो है वो डर रही है केंद्रीय मंत्रियों के दौरे से, क्योंकि कहीं ना कहीं जब जब समीक्षा होगी तो आप लोगों की फेलियोरिटी जो है वो सामने आएगी।
कि आप लोगों ने क्या काम किए सरकार?
देखिए देखिए उनका क्या है नहीं है मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन ये सब बेबुनियाद है। अब ठीक है, सेंट्रल की योजना यहाँ पर चल रही है, उनको जांच करनी चाहिए, समीक्षा करनी चाहिए और कितना प्रतिशत यहाँ फायदा हुआ नहीं हुआ वो लोग को भी देखना चाहिए। लेकिन उसके लिए माहौल भी चाहिए, समय भी चाहिए और उसी समय में होने से बढ़िया होगा। इसलिए मन, हर आदमी का मन में शंका होती है ये क्यों भाई, जब चुनाव हो रहा है सारे लोग उसी में जो माने सम्मिलित रहेंगे और उसी समय आकर क्या जांच करेंगे। सारे लोकल पदाधिकारी अगर छोटे छोटे योजना ब्लॉक में पहुंचती हैं, जिला में पहुंचते हैं, तो सारे लोग तो उसी में इन्वॉल्वमेंट रहेंगे, तो फिर जो जांच कैसे होगी। इसीलिए हमारा कहना है कि चुनाव हो जाए और जितना जांच करना है, समीक्षा करना है, जो योजना भारत सरकार ने दिया उसको करे। बस हमारा मंशा साफ है कि इस समय अगर आप जिला में जाते हैं, प्रखंड में जाते हैं, तो वो जो समीक्षा करने की बात करते हैं वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं होगा।
ठीक है सर, विधानसभा नियुक्ति का मामला एक बार फिर उठा है, पीआईएल दर्ज हुए हैं, क्या कहेंगे
देखिए, इसके बारे में जानकारी नहीं है, ये बहुत लंबा चला है और कहीं हमको कुछ नहीं लगता है। अब कोई किसी के ऊपर कुछ भी कर सकता है, उसमें बोलने में हमको क्या है, कुछ नहीं बोल सकते। रोज ही कुछ ना कुछ मंत्री के ऊपर चल ही रहा है, बोलना अब समुचित हम नहीं समझते हैं। और यह लंबी प्रक्रिया हर तरह कोर्ट से लेकर सब जगह से गुजर चुका है।
सर? आप कह रहे हैं रोज ही मंत्री पर कुछ ना कुछ हो रहा है। अगर हम आपके ही मंत्री की बात कर ले, कांग्रेस कोटे के मंत्री बन्ना गुप्ता जी की बात कर ले, तो विधायक सरयू राय ने जो आरोप लगाए हैं कि वो वो कोविड प्रोत्साहन राशि लेने की कोशिश कर रहे थे और दस्तावेज के साथ उन्होंने मुख्यमंत्री को पत्र भी भेजे हैं, तो आप संसदीय कार्य मंत्री आप कैसे देख रहे हैं मामले को? क्या लगता है उन पर कार्रवाई होनी चाहिए?
देखिए, सारे देखिए आज आज हम रांची आए हैं, सारे वस्तु स्थिति को नहीं देखने के पहले किसी को कहने पर कुछ बोलना भी सही नहीं होगा। मैं वस्तु स्थिति को देख लेते हैं, उसके बाद हम स्पष्ट करेंगे।
हमारे साथ इस वक्त बात कर रहे थे संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि केंद्रीय मंत्रियों के, के दौरे से गठबंधन सरकार को किसी तरह की कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन एक समय होता है और चुनाव के वक्त जिस तरीके से उनकी समीक्षा हो रही है, कहीं ना कहीं चुनाव जरूर प्रभावित होंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम और खबरों के साथ बनी रहने के लिए देखते रहें दृष्टि।